नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। जनवरी 2023 चल रहा है, नए साल में प्रवेश कर चुके हैं हम और जनवरी का दूसरा सप्ताह 8 तारीख से लेकर 14 तारीख के मध्य आपके लिए क्या लेकर आ रहा है ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप जो भी लोग अपनी चंद्र राशि से इस वीडियो को देखेंगे, नाम राशि से देखेंगे, उनको ज़्यादा लाभ होगा। आप वैसे भी अगर आप देखेंगे तो भी आपको लाभ होगा। और ये साल आपके लिए और उन्नतिदायक रहे, इसके लिए हम आपको कुछ उपाय भी बताएंगे जो वीडियो के अंत में होंगे, जिनको देखना भी आवश्यक होगा। आज आपका जन्मदिन है या इस सप्ताह में आपका जन्मदिन है, तो आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं और आप खुश रहें, प्रसन्न रहें। और अब जानिए Saptahik Rashifal अपनी राशि का। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, Facebook और Instagram पर भी हमसे संपर्क जोड़ लें। आपकी राशि के बारे में अब शुभारंभ करते हैं। अब हम बात करने वाले हैं वृश्चिक राशि वालों की। सप्ताह की शुरुआत में आपको भाग्य का साथ और सहयोग प्राप्त होगा। आपकी उच्च शिक्षा के लिए आपको नए अवसर प्राप्त होंगे। पिता का, बड़े भाइयों का सहयोग मिलेगा। तीर्थ यात्राओं पर जाने के योग बनेंगे। परिवार के सदस्यों के साथ कहीं ये रिश्तेदारी, घूमने फिरने, तीर्थ यात्रा पर जाने के प्रोग्राम बनने की प्रबल संभावनाएं हैं। सप्ताह के मध्य का भाग आपको कार्य क्षेत्र में अच्छी तरक्की दिला रहा है, नौकरी में अच्छी तरक्की दिला रहा है। आपके संबंध उच्च अधिकारियों से बहुत अच्छे होंगे। आपको सभी का समर्थन प्राप्त होगा। आपके Promotion हो सकती है, आपके पद में पदोन्नति हो सकती है, आपके अधिकार बढ़ सकते हैं। आप कुछ अच्छे की उम्मीद कर सकते हैं काम में, नौकरी में, व्यापार में। आप अपने वरिष्ठ अधिकारियों और सीनियर के साथ में अच्छा ज्ञान अर्जित करेंगे। उनके साथ आपकी मीटिंग अच्छी रहेगी। आपको कुछ उनसे सीखने को मिलेगा। आपका उज्जवल भविष्य आपके बहुत करीब है। सप्ताह का अंतिम भाग आपकी इच्छाओं की पूर्ति करेगा। आपके बच्चों के साथ आपका लगाव रहेगा। जीवन साथी के साथ आपकी तरक्की होगी। बड़े भाई बहन से आपके संबंध में सुधार होगा। छोटे भाई बहनों के साथ भी आपके संबंध अच्छे बने रहेंगे। आपको मार्गदर्शन मिलेगा। आपकी अच्छी आमदनी बढ़ने के संकेत हैं। 8 से 14 जनवरी की बात की जाए तो 8, 9, 10 तारीख को समय शानदार फल देने वाला है। आप परिवार में खुशियां देखेंगे। पारिवारिक खुशियां आपके मनोबल को बहुत ऊपर कर देंगी। आपकी नौकरी में सब कुछ आपके नियंत्रण में होगा। आप किसी भी काम को बहुत अच्छी तरीके से करेंगे, तरक्की पाएंगे। आप युवा हैं तो आपका जो करियर है वो बनता हुआ नजर आ रहा है। 11 और 12 तारीख को आप जो भी लड़ाई झगड़े हैं, जो भी बेकार के मामले हैं वृश्चिक राशि वाले, उनमें सफलता हासिल करेंगे। आपकी आशाएँ जो हैं वो बनी रहेंगी, योजनाएँ आपकी काम आएंगी, सरकारी काम आपके बनेंगे, नए समझौते, नए कारोबारी विस्तार में आप आगे बढ़ेंगे। तेरह और चौदह तारीख को आपकी लोकप्रियता का ग्राफ काफ़ी ऊपर होगा। आपको भाग्य की वजह से कई अवसर मिलेंगे। भावी योजनाओं को पूरा करने के लिए विशेष प्रयास करने की आवश्यकता हो सकती है। धार्मिक स्थल, गौशाला, मंदिर वगैरह में दान पुण्य करना, वहाँ पर मत्था टेकना, वहाँ पर जाना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। चौदह तारीख को समय ठीक नहीं है, थोड़ी सी चिंता हो सकती है। पूरा सप्ताह शानदार है। आठ जनवरी की बात करें तो आपके लिए समय शुभ रहेगा। आप उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, आपको भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा। जीवन साथी से रिश्ते थोड़े से बिगड़ सकते हैं, इसलिए सावधान रहें, वरना कुछ कड़वाहट आ सकती है रिश्तों में। काम के लिए, व्यापार के लिए समय बहुत अच्छा है, शुभ समाचार मिलेंगे, बच्चों को पुरस्कार मिलेगा, आपको आपके काम की शाबाशी मिलेगी। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन कुछ मानसिक परेशानियां बनी रहेंगी। नौ जनवरी की बात करें तो आप किसी धार्मिक गतिविधि में शामिल होंगे। आपके बच्चों का साथ और सहयोग आपके हृदय को प्रसन्नता देगा। आपकी पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छी रहेगी, आपके प्रेम संबंध बहुत अच्छे रहेंगे, जीवन साथी के प्रति लगाव बढ़ेगा। शादी के योग्य हैं तो रिश्ते आ सकते हैं। व्यापारियों का नया व्यापार शुरू होने के लिए एक अच्छा दिन है। दस जनवरी की बात की जाए तो आपके अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे, आपको मान सम्मान सहयोग मिलेगा, आपके व्यवसाय में निरंतर विस्तार होगा। विद्यार्थी अपने अध्ययन कार्य में बेहतर नहीं कर पाएंगे, जीवन साथी के साथ रिश्ते मधुर रहेंगे। आप अपने बच्चों के व्यवहार से प्रसन्न नहीं रहेंगे, आपके बच्चों के स्वास्थ्य का ध्यान दीजिएगा, आपकी आमदनी बढ़ने वाली है। ग्यारह जनवरी 2023 की बात करें तो आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, आपको आपकी चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, आपके पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, आपको ऐसे महत्वपूर्ण लोगों का साथ मिलेगा जो आपके कार्य की स्थिति को सुधार सकते हैं। आप अपनी माताजी की सेहत का समुचित ध्यान रखें। विद्यार्थी अध्ययन कार्य में व्यस्त रहेंगे। जीवन साथी के नाम पर संपत्ति मिल सकती है। आप अपने कार्यों में व्यस्त रहेंगे। जीवन साथी की तरक्की से आपका दिन बन जाएगा। बारह जनवरी की बात करें तो सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारियों को आज निश्चित रूप से अनेक लाभ होने की संभावनाएं हैं। यह समय शेयर मार्केट, सट्टे मार्केट में निवेश करने के लिए शुभ है। आप आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर आपके लिए दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लिए जाएं तो और भी बेहतर रहेगा। तेरह जनवरी की बात करें तो आपके खर्चे थोड़े से बढ़ सकते हैं। आपकी व्यापार में तरक्की होने वाली है। व्यापार में कुछ नया और कुछ बेहतरीन होने वाला है। निश्चित रूप से आप लोग तरक्की की राह पर चलने वाले हैं। लंबी यात्राएं रद्द होने वाली है। बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी चलने वाली है। घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो इसे स्थगित कर दें।
14 जनवरी की बात करें तो आज का दिन निवेश करने के लिए विशेष शुभ है। मुश्किल घड़ी में आज का किया हुआ निवेश आपको सहायता प्रदान करेगा। आपकी वाणी मधुर रहेगी, लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। कुछ लोग आपके घर मेहमान बनकर आ सकते हैं, उनका स्वागत करें, उनका आशीर्वाद लें। अथक परिश्रम करने से बचें क्योंकि स्वास्थ्य में गड़बड़ हो सकती है। तो कुल मिलाकर आपके लिए 90% यह सप्ताह शुभ है और आने वाला वक्त भी शुभ है। तो 9 नंबर आपके लिए लकी रहेगा और जानते हैं किन उपायों से हम सफलता के प्रतिशत को और बढ़ा सकते हैं। आइए जानते हैं वो शानदार उपाय। आपने पूरा वीडियो देखा अपनी राशि का। अब बात करते हैं कि कैसे और समय को बेहतर बनाया जाए। तो उपाय क्या करना है, हनुमान जी की उपासना करनी है, शिव जी की उपासना करनी है, जो आप लंबे समय से करते आ रहे हैं। इसके साथ-साथ आप लोग मंदिर जाना शुरू कर दें, भगवान विष्णु की उपासना करें, भगवान श्री राम की उपासना करें, मंदिर में जो भी भगवान आपके विराजित हैं उनकी उपासना करें, कुल पुरोहित की सेवा करें, मंदिर में श्रम दान करें। श्रम दान समझते हैं, श्रम यानी शारीरिक श्रम, यानी कोई सेवा करें इस साल बढ़िया रहेगा। और अपनी कमाई का एक छोटा सा हिस्सा उन जरूरतमंद लोगों को दें जो वाकई में जिनको धन की आवश्यकता है या अन्न की आवश्यकता है। तो आपके लिए आने वाला वक्त और भी बेहतर हो जाएगा। और कुत्तों को कुछ ना कुछ खिलाते पिलाते रहें, उनकी सेवा करें, चाहे वो स्ट्रीट डॉग हों, चाहे वो अपने घर के पले हुए डॉग हों, उनकी सेवा अच्छी तरीके से करें, उनको खिलाते पिलाते रहें और आनंद में समय बिताते रहें। तो यही छोटे-छोटे से उपाय अगर आप करते रहे तो ये साल इतना बेहतरीन बीत जाएगा कि आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। तो धर्म से जुड़िए, कर्म से जुड़िए और अपनी कमाई का एक हिस्सा धार्मिक कार्यों में लगाइए। और सेहत को अच्छा रखना है, दिमाग को अच्छा रखना है तो योग, प्राणायाम, मेडिटेशन, सूर्य नमस्कार को अपने जीवन का एक हिस्सा बना लीजिए। सारी जिंदगी स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, पैसा भी आता रहेगा और सोच विचार भी अच्छे रहेंगे। तो इतना करके देखिए, इतनी सलाह मानिए मेरी, आपका आने वाला 2023 का बचा हुआ वक्त बहुत ही बेहतरीन होगा और वर्तमान से आज से ही आप धनवान बनने शुरू हो जाएंगे। तो यही थी आपके लिए स्पेशल टिप्स। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन के बटन को नहीं दबाया है तो दबा दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपका समय बहुत ही शुभ हो, ऐसी हम ईश्वर से मंगल कामना करते हैं। नमस्कार।